वेल्टम टू बैचलर सकुकिर्ण आज हम आपको बनाना सिखाएंगे टमेटो उपमा तो तमेटो उकमा के लिए क्या क्या चाहिए ये मैं आपको बता दूँ है तो सब से पहले तो तमाटर चाहिए अच्छी खासी फ्क्वंटिटी में चाहिए आट दस तमाटर ले ले लाएं आप हमें चाहिए रवा यानि की सेमोलीना साथ में मस्टर्ड सीट करी लीव्स अनियन धनिया बत्ती गार्निशिंग के लिए नमक लाल मिर्च हल्दी और थोड़ा सा धनिया पाउडर तो चलिए बनाना शुरू करते हैं तमेट उकमा तो इसके लिए सबसे पहले क्या करना है यह मैंने टमाटर ली है अच्छे लाल लाल टमाटर इनको एक ब्लेंडर में डालके इसकी प्योरी बना लेते हैं इसके चार चार टुकड़े करके डाले अब इसकी हम प्योरी बना लेते हैं यह हमारी टमाटर की प्योरी तियार हो गई है तो एक कड़ाई लेके इसमें हमें ड और इनको अच्छी तरह से ख्रेकल होने दें, ये मस्टर्ड सीड हमारे अच्छी तरह से ख्रेकल होने लगे है, आप क्या करने है, ये करी लीव, आठ दस पत्ते, ये आड़ कर दें इसमें, अगर आप तीखा पसंद करते हैं, तो इसी टाइम पर आप हरी मिर्च भी डाल सकत और साथ में एड़ कर देंगे लगबग दो चम्मच स्लाइस्ट अनियन और प्याज को ट्रांस्परेंट होने तक कुक कर लेंगे ये प्याज हमारी पक गई है अब हम इसमें एड़ करेंगे लगबग एक कप रवा और इसको मिक्स कर लेना है हलका सब भून लेना है और भूनते समय ही इसमें एड़ करने हैं हमें ड्राइ मसाले ड्राई मसाले में एक चुटकी हल्दी लगबग एक चुटकी धनिया पाउडर लाल मिर्च स्वादानुसा और नमक स्वादानुसा और इसको अच्छी तरह से मिक्स करके थोड़ा भूनना है ताकि ये जो हमारे सुखे मसाले हैं इनका कच्छा पन थोड़ा निकल जाए तो ये जो हमारा घवा है और ड्राई मसाले ये अच्छी तरह से फुन चुके हैं अब हमें क्या करना है ये जो हमने टमातर की प्यूरी बनाई थी ये इसमें एड़ कर दें закон, जैसे ये ड्राइ हो जाएगा इसकी कंसिस्टेंसी आ जाएगी आपका उप्मा तैयार हो जाएगा इसको चलाते रहें और थोड़ा सुखा आलें तो यह हमारी consistency आ गई है तो बस flame को करें बंद और इसमें add करते हैं थोड़ी सी धनिया पत्ती गार्निशिंग के लिए और आपका टमेटो उकमा तयार हैं जरूर रहे किजगा बहुत simple हैं नाश्टे में खाएं बहुत healthy है जरूर रहे किजगा तमेटो